रुद्रपूर शेत्र से पिछले 45 दिनों से लापता 13 वर्षिय बालग हमसा बेग को लालकुआ पुलिस ने ढूंड निकाला जिसके बाद लापता के परीज़ों उन्हें पुलिस को समानित किया रुद्रपूर छेत्र से पिछले 45 दिनों से लापता तेरा वर्षिय बालक हजमा बेग को लालकुआ पुलिस ने छेत्र से ही सकुषल ढूण लिया है जिसके बाद लापता के पिता शब्बू बेग सहीद सेकडो रुद्रपूर के निवासियों ने लालकुआ कोतवाली कर पुलिस का आभार व्यक्त किया मासुम बालक के पिता शब्बू बेग ने बताया कि रुद्रपूर से उनका तेरा वर्षिय बालक हजमा बेग दो जुलाई 2024 को लापता हो गया था जिसकी खोजबीन करते हुए उत्तराखंड उत्तरप्रदेश दिल्ली सहित कई राज्यों में तलाश की गई लेकिन अब उनका बेटा लालकुआ में मिल गया है जिसके लिए उन्होंने सभी छेत्रवासियों से मिले सहयोग के लिए धन्यवाद दिय मेरा बेटा हमजा बेग जो लगबक करीब देड़ महीने से लापता था घर से और हमने इसको कोई कसम नी छोड़ी ढूंडने में बहुत दूर दूर तक ढूंडा पास तक ढूंडा लालकुआ हजवानी देहरा दून कट्रा काजगाई तक एदा हो दिल्ली बताईं अजमे है राइस्तान जेसल मेर सभाण दूनने की बाद जाता के मैंने और मेरी टीम मैरे भाई मयरे दोस्त मेरे चाचा मैरे मामा मेरा पूरा महला पूरा शहर मेरे साथ क्का हुआ है और कूछ इसा जग है निशोड़ी चाल हम भुवने देखा नहीं और हर बन्दे ने मेरी सपोर्ड करी हरेक बने मेरी सबोर्ड करी लालकोय वालों ने चाहें लालकोय की बात हो खलण kuvani की बात हो या काड़ वादाम की बात हो यहां के लोग कितने बढ़हां मेरी बहुत सबोर्ट करी है आज मेरे पांट कि आपका बेटा मेरे साथ है और वो यहां है लालकुवा है मैंने बात करा दो मैंसे नहीं मानूंगा क्योंकि कल आमार सब्सक्राइब हो चुका था कली काजगंज के मामला था एक लेडिस फॉन कर नहीं सी ओबन के तो हमारे मेरे भाई लोग यहां से करी 40-50 लोग काजगंज कज़े है तो आधिक पूचे और और सबस्कम करते में इसकोक वेलियों तो पहुं अपर जो कोको छला चल रहे है р Dao ने पीज़े पोषालिए ठीक से इंदर पर लिखा पड़े चल रही है और मीडिया बहुत मेरे साथ चाहें वो यहां किये या रुज़पूर के बहुत सपोर्ट रहा कुलिस का सायोग रहा काफी लोगों ने महनत करी बहुत लोगों दुआएं और महनत मेरे साथ है मेरा पूरा शेहर मेरे साथ लगा हुआ था रबिन दरनाथ टेगोर यूनिवर्सिटी भोपाल NIRF रैंक्ट फॉर फाइव कंसेकुटिव यर्स आप देख रहे है दखल नियूद